आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
दोस्तों हमारा प्रश्न देखिए क्या दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सी अमीन कार्बिल अमीन अभिक्रिया नहीं देती है। चलिए देखते हैं। पहला विकल्प हमारा दिया गया है C S three C H two N H two, दूसरा विकल्प हमारा दिया गया है C S three N H two, तीसरा विकल्प हमारा दिया गया है C S three N H C S three और चौथा विकल्प हमारा दिया गया है C six H five N H two. चलिए देख लेते हैं कौन सा विकल्प हमारा सही है। ठीक है, तो सिर्फ प्राइमरी अमीन जो होता है, प्राथमिक अमीन, अगर हम प्राथमिक अमीन की बात करें, जो प्राथमिक अमीन होता है, ठीक है, वो हमारा क्या करता है, प्राथमिक अमीन ही और क्लोरोफॉर्म, और क्लोरोफॉर्म, ये दो जो होते हैं, और क्लोरोफॉर्म ये कार्बिल अमीन अभिक्रिया देते हैं। ये प्राथमिक अमीन, ये सब हमारे क्या करेंगे, कार्बिल अमीन अभिक्रिया, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कार्बिल अमीन, अमीन का मतलब एन एच टू ग्रुप जुड़ा होता है, हम बोल देते हैं कि हाँ बच्चों ये अमीन है, कार्बिल अमीन अभिक्रिया देते हैं। ये दोनों देंगे और बाकी सारे कार्बिल अमीन अभिक्रिया नहीं देंगे। ठीक है, तो प्राथमिक अमीन और क्लोरोफॉर्म जो है वही हमारी देंगे। और प्राथमिक अमीन देखिए क्या होती है, प्राथमिक अमीन हम लिखते हैं यहाँ पर आर एन एच टू, ठीक है, आर एन एच टू अगर हमने लिख दिया है, यहाँ पर आर बना दिया है एक एकल बंद एन एच टू, तो इसको एक डिग्री अमीन बोलेंगे या प्राथमिक अमीन, मतलब एक डिग्री। अगर इस तरह से आर आर और यहाँ पर फिर एन और फिर एच, इसको बोलेंगे क्या बोलेंगे, सेकेंडरी, द्वितीय अमीन, ठीक है, द्वितीयक, ठीक है। तृतीयक में क्या होगा, आर आर सिर्फ एक एन आ जाएगा, ठीक, और यहाँ भाई आर, तो ये आर आर डैश था, R R dash R double dash, ठीक, ये हमारा तृतीयक अमीन है। तो कार्बिल अमीन इसमें से कौन सी देगी, ये हमारी नहीं देगी और ये नहीं देगी, प्राथमिक है तो ये देगी और क्लोरोफॉर्म देता है। तो देखिए इसमें से क्या है, तो पहले में क्या है, एक आर ये है हमारा और ये एन एच टू है, ठीक, ये हमारी देगी, ये आर है और ये एन एच टू है, ये भी हमारी देगी कार्बिल अमीन अभिक्रिया। ये आर और ये आर और ये एन एच, ये सेकेंडरी है, तो ये वन डिग्री है, ये भी वन डिग्री है, मतलब प्राथमिक प्राथमिक, द्वितीयक है तो द्वितीयक है, ये नहीं देगी। ये भी हमारा देखो आर हो गया और ये एन एच टू हो गया, ठीक है, तो ये हमारा, ये भी हमारा एक डिग्री है, तो दो डिग्री वाले हमारा नहीं देगा, तो हमारा गलत विकल्प ये है। लेकिन हमें कह रहा था कौन सा कार्बिल अमीन अभिक्रिया नहीं देगी, तो कार्बिल अमीन अभिक्रिया हमारा यही सी वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है, उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।